नमस्कार, गुड मॉर्निंग, सत श्री अकाल, आदाब। शुरू करते हैं आज के स्वामी विवेकानंद बायोग्राफी को। और इसमें क्या है, आज है 12 जनवरी। 12 जनवरी को मनाते हैं राष्ट्रीय युवा दिवस। वो मनाते हैं स्वामी विवेकानंद के जन्मदिन पर। किसके जन्मदिन पर ये राष्ट्रीय युवा दिवस मनता है तो वह स्वामी विवेकानंद की। तो फटाफट क्या वीडियो को आगे बढ़ने से पहले लाइक कर दें और शेयर कर दें। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें, जो आपको नीचे रेड बटन दिखाई दे रहा है उस पर ओके कर दें और बेल आइकन प्रेस करें ताकि नए वीडियो की नोटिफिकेशन मिले। चलिए शुरू करते हैं वीडियो को, यानी राष्ट्रीय युवा दिवस स्वामी विवेकानंद के बारे में जो है देख लेते हैं कुछ। 12 जनवरी को भारतीय राष्ट्रीय युवा दिवस मनाया जाता है, जो कि मनाया जाता है स्वामी विवेकानंद के जन्मदिन पर। और अंतर्राष्ट्रीय जो युवा दिवस है वो मनाया जाता है 12 अगस्त को, जिसको मनाने की शुरुआत हुई थी 2000 के अंदर। भारत सरकार ने जो है इसको मनाने की जो घोषणा है वो की थी उन्नीस सौ चौरासी के अंदर, और दो सॉरी उन्नीस सौ पचासी से जो है 12 जनवरी को जो है राष्ट्रीय युवा दिवस मनाया जाता है। घोषणा कब हुई थी? उन्नीस सौ चौरासी के अंदर, और मनाया जा रहा है उन्नीस सौ पचासी से। राष्ट्रीय युवा दिवस जो मनाते हैं उसका मुख्य लक्ष्य होता है कि भारत के जो युवा हैं उनके बीच स्वामी विवेकानंद के आदर्शों और विचारों को जो है फैलाना है। राष्ट्रीय युवा दिवस के रूप में स्वामी विवेकानंद है उनको जो है जन्मदिन को मनाने के लिए उन्नीस सौ चौरासी में घोषणा हुई और पचासी में मनाया जाने लगा। उनकी जो मृत्यु हुई थी वो हुई थी अठारह सौ निन्यानवे के अंदर जो है वो अमेरिका से लौट रहे थे, उस टाइम वो हो गए थे बीमार, और उनकी बीमारी दो से तीन वर्षों तक रही और उसके बाद वो उनको जो है चार जुलाई उन्नीस सौ दो को जो है उनका निधन हो गया। उन्होंने जो रचनाएं हैं वो जिनमें क्या है कर्मयोग, राजयोग, मूलधर जैसी जो है काफ़ी उन्होंने पुस्तकें भी लिखी हैं। चलिए देख लेते हैं उनके बारे में कुछ डिटेल से। उनका जन्म स्थान, मृत्यु स्थान, उनके माता पिता, उनका विद्यालय जो है वो देख लेते हैं। उनका पूरा नाम था स्वामी विवेकानंद, और अन्य नाम से जो था वो था पूरा नाम तो था, और अन्य नाम था वो था नरेंद्र नाथ दत्त, जो कि मूल नाम था उनका। जन्म हुआ था 12 जनवरी अठारह सौ तिरसठ को, और जन्म कहाँ हुआ? कोलकाता, वर्तमान के कोलकाता में। मृत्यु हुई थी 4 जुलाई 1902 को, जो कि हुई थी रामकृष्ण मठ के अंदर, जो कि बेलूर के अंदर है। उनके पिता का नाम था विश्वनाथ दत्त और गुरु थे उनके रामकृष्ण परमहंस। कर्म भूमि है वो है भारत, और कर्म क्षेत्र है वह है दार्शनिक, धर्म प्रवर्तक और वो संत थे। मुख्य उनकी रचनाएं थी उनमें योग, राजयोग, ज्ञान योग उनकी मुख्य जो है रचनाएं थी। विद्यालय था कलकत्ता विश्वविद्यालय। प्रसिद्ध दी उन्हें मिली थी आध्यात्मिक गुरु के रूप में। उनके लेख थे उनमें थे राष्ट्रीय युवा दिवस, उनके अन्य जानकारी के लिए बता दें कि अंग्रेज भारतविद ए एल बास बासम ने विवेकानंद को जो इतिहास का पहला व्यक्ति बताया जिन्होंने पूर्व की आध्यात्मिक संस्कृति की मित्रतापूर्ण प्रचुरता का प्रारंभ किया और उन्हें आधुनिक विश्व को आकार देने वाला घोषित किया है। <clears throat> 12 January अठारह को जन्मे कलकत्ता के अंदर और मृत्यु हुई 4 जुलाई 1902 को बेलूर के अंदर। और ये एक युवा संन्यासी के रूप में जो है भारतीय संस्कृति की सुगंध विदेशों में बिखेरने वाले साहित्य, दर्शन और इतिहास के प्रखंड जो है विद्वान थे। उनका मूल नाम था नरेंद्र नाथ दत्त। आगे चलकर उन्हें जो है विख्याति मिली तो वो मिली स्वामी विवेकानंद के नाम से। उनके आध्यात्मिक गुरु थे रामकृष्ण परमहंस। हिंदू धर्म को गतिशीलता व व्यवहारिक मनाया। सुदृढ़ सभ्यता के निर्माण के लिए आधुनिक मानव से वैज्ञानिक पश्चिमी विज्ञान भौतिकवाद को भारत की आध्यात्मिक संस्कृति से जोड़ने का आग्रह किया। कलकत्ता के कुलीन परिवार में जन्मे नरेंद्र नाथ चिंतन, भक्ति, तार्किकता, भौतिकता, बौद्धिक श्रेष्ठता के साथ क्या संगीत की प्रति का भी उन्होंने विलक्षण सहयोग था। भारत में जो है उनके जन्मदिन को जो क्या राष्ट्रीय युवा दिवस मनाते हैं। उनका जीवन परिचय है कि विश्वनाथ दत्त जो उनके पिता थे पाश्चात्य सभ्यता में क्या आस्था रखने वाले व्यक्ति थे। विश्वनाथ दत्त के घर में क्या उत्पन्न होने वाला पुत्र नरेंद्र दत्त जो आगे चलकर क्या बना था, एक भारतीय तत्व ज्ञान का संदेश सुनाने वाला महान विश्व गुरु बना, जिनका नाम था स्वामी विवेकानंद, जिनको 12 January अठारह सौ तिरसठ में कोलकाता में उनका जन्म हुआ। रोम रोला के अंदर नरेंद्र दत्त दत्त ने जो है शब्द में जो ठीक ही कहा है कि उसका बचपन और युवावस्था के बीच का जो काल था वो यूरोप के पुनर्जीवन युग के किसी कलाकार राजपूत के जीवन प्रभात का स्मरण दिलाता है। उनके पिता की जो मृत्यु है वो हुई थी अठारह सौ चौरासी के अंदर। उसके बाद परिवार के भरण पोषण का भार भी उन्हीं पर पड़ा था। स्वामी विवेकानंद जो थे एक गरीब परिवार से बिलोंग करते थे। नरेंद्र जी है उनका विवाह नहीं हुआ था, वे अविवाहित थे। दुर्लभ आर्थिक स्थिति में स्वयं भूखे रहकर अतिथियों को सत्कार की गौरव गाथा उनके जीवन का उज्ज्वल अध्याय है। नरेंद्र की प्रतिभा अपूर्व थी। उनके बचपन में ही दर्शनों का अध्ययन कर लिया था। ब्राह्मण समाज में वे गए और वहाँ उनकी जिज्ञासा शांत न हुई। प्रखर बुद्धि साधना में समाधान न पाकर नास्तिक हो गए थे वो। उनकी शिक्षा थी वो थी अठारह सौ उन्यासी में सोलह वर्ष की आयु में उन्होंने कोलकाता से जो है परीक्षा पास की थी, प्रवेश परीक्षा, और अपने शिक्षा काल में सर्वाधिक लोकप्रिय और एक जिज्ञासु छात्र थे। किंतु क्या हर्बर्ट स्पेंसर हैं, उनके नास्तिकवाद का उन पर बहुत बुरा प्रभाव था। नास्तिक उपाधि प्राप्त करने के बाद वे ब्रह्मा ब्राह्मण समाज में शामिल हुए, जो हिंदू धर्म में सुधार लाने और उन्हें आधुनिक बनाने का जो है प्रयास उनका रहा।
ये उनकी प्रतिमा। युवावस्था में उनके पाश्चात्य दार्शनिकों के जो है निरीश्वर भौतिकवाद, ईश्वर के अस्तित्व में दृढ़ भारतीय विश्वास के कारण गहरे धुंध से गुजरना पड़ा। परमहंस जी जैसे जोरी ने रतन को परखा है, उन दिव्य महापुरुष के स्पर्श ने नरेंद्र को बदल दिया था। उसी समय उनकी भेंट रामकृष्ण से हुई। उन्होंने उन्हें विश्वास दिलाया कि ईश्वर वास्तव में है और मनुष्य ईश्वर को पा सकता भी है। रामकृष्ण ने सर्वव्यापी परम सत्य के रूप में ईश्वर की सर्वोच्च अनुभूति के पाने में नरेंद्र का मार्गदर्शन किया और उन्हें शिक्षा दी कि वे सेवा नहीं, कभी दान नहीं, बल्कि सारी मानवता में निहित ईश्वर की सचेत आराधना होनी चाहिए। कहा जाता है कि शक्तिपात के कारण कुछ दिनों तक नरेंद्र उन्मत्त से रहे और उन्हें गुरु के आत्मदर्शन करा दिया। 25 वर्ष की अवस्था में नरेंद्र दत्त ने कषाय वस्त्र धारण किए। उन्होंने अपने गुरु से प्रेरित होकर नरेंद्र नाथ से संन्यासी जीवन बिताने की दीक्षा ली और स्वामी विवेकानंद के रूप में जाने गए। जीवन के आलोक को जगत के अंधकार में भटकते प्राणियों के समक्ष उन्हें उपस्थित करना था। स्वामी विवेकानंद ने पैदल ही पूरे भारत की यात्रा भी की। देश का पुनर्निर्माण। रामकृष्ण जो है उनकी मृत्यु के बाद उन्होंने स्वयं को हिमालय में चिंतन रूपी आनंद सागर में डुबोने की चेष्टा की, लेकिन जल्द ही वे इसे त्याग कर भारत की करुणाइक निर्धनता से साक्षात करने और देश के पुनर्निर्माण के लिए समूचे भारत में उन्होंने भ्रमण किया, यात्रा की। काफ़ी दिनों तक वे भूखे भी रहना पड़ा उनको। छह वर्षों में भ्रमण काल में वे राजाओं, दलितों दोनों के अतिथि रहे हैं। उनकी यह सामान जो मान यात्रा कन्याकुमारी में जाके समाप्त हुई, जहां अध्ययन में मगन विवेकानंद को यह ज्ञान प्राप्त हुआ कि राष्ट्रीय पुनर्निर्माण की रुझान वाले भारतीय वैरागियों और उनकी सभी आत्माओं, विशेषकर जन साधारण की सुप्त दिव्यता के जागरण से ही मृतक प्राय देशों में प्राणों का संचारण किया जा सकता है। उन्नीस सौ तिरानवे में शिकागो में धर्म संसद में जाने के लिए उन्होंने प्रेरित किया, जहां बिना आमंत्रण किए भी थे। उनको समय ना मिले इसका भरपूर प्रयत्न किया गया था उसके अंदर, परिषद के अंदर। एक अमेरिकन प्रोफेसर हैं, उसकी उद्योग से किसी प्रकार का समय मिला और 11 सितंबर अठारह सौ तिरानवे के उस दिन उनके अलौकिक तत्व ज्ञान से पाश्चात्य जगत को चौंका दिया। अमेरिका ने स्वीकार किया कि वस्तुतः भारत ही जगत गुरु था और रहेगा। स्वामी विवेकानंद ने वहां भारत और हिंदू धर्म की व्यवस्था स्थापित करके जबरदस्त प्रभाव छोड़ा था।
उन्होंने संबोधन के साथ अपने भाषण की शुरुआत करते ही जो सात हज़ार प्रतिनिधि थे उन्होंने तालियों के साथ उनका स्वागत किया था उस सभा के अंदर। और विवेकानंद ने वहाँ एकत्रित लोगों के सभी मानवों की अनिवार्य दिव्यता के प्राचीन वेदांतिक संदेश और सभी धर्मों में निहित एकता की से परिचित कराया। अठारह सौ छियानवे में अमेरिका में वे उन्नीस सौ सॉरी अठारह सौ छियानवे तक, और उन्हीं का व्यक्तित्व था जिसने भारत और हिंदू धर्म के गौरव को प्रथम बार विदेशों में जागृत किया था। धर्म एवं तत्व ज्ञान के समान भारतीय स्वतंत्रता की प्रेरणा का भी उन्होंने नेतृत्व किया। स्वामी विवेकानंद कहा करते थे कि मैं कोई तत्ववेत्ता नहीं हूँ, न तो संत है या दार्शनिक ही हूँ, मैं तो गरीब हूँ और गरीबों का अन्य भक्त हूँ, मैं तो सच्चा महात्मा हूँ, उसे ही कहूँगा जिसका हृदय गरीबों के लिए तड़पता हो। उन्होंने एक शिष्यों का समूह बनाया। पाँच वर्षों से ज़्यादा समय तक वो अमेरिका के विभिन्न नगरों, लंदन, पेरिस में व्यापक उन्होंने व्याख्यान दिया। उन्होंने जर्मनी, रूस, पूरे यूरोप में भी यात्रा की। हर जगह उन्होंने वेदांत के संदेश का प्रचार किया। कुछ अवसरों पर वहाँ पर उन्होंने वेदांत की चरम अवस्था में पहुँचाया था, जहाँ तक कि पश्चिमी की भीड़ भरी सभागारों में भी उन्होंने समय प्रति शिष्यों का समूह बनाया और उनमें से कुछ को अमेरिका के आइसलैंड पार्क में आध्यात्मिक जीवन में प्रशिक्षित भी किया। उनके शिष्यों ने उनका भारत तक अनुसरण किया। स्वामी विवेकानंद ने विश्व भ्रमण के साथ उत्तराखंड के अनेक क्षेत्रों में भी भ्रमण किया, जिनमें अल्मोड़ा, चंपावत में उनकी विश्राम स्थली को धरोहर के रूप में सुरक्षित किया गया। वेदांत धर्म अठारह सौ सतानवे में जब विवेकानंद भारत लौटे तो उन्होंने राष्ट्र के अभूतपूर्व उत्साह के साथ उनका स्वागत किया। उनके द्वारा वेदांत के जो मानवतावादी, गतिशील और प्रायोगिक संदेश ने हजारों लोगों को प्रभावित भी किया। स्वामी विवेकानंद ने सदियों के आलस्य को त्यागने के लिए भारतीयों को प्रेरित किया। उन्हें विश्व नेता के रूप में नए आत्मविश्वास के साथ खड़े होने, दलितों, महिलाओं को शिक्षित करने, उनके उत्थान के माध्यम से देश को ऊपर उठाने का संदेश दिया उन्होंने। मसीहा के रूप में अरबिंदो घोष, सुभाष बोस, सर जमशेदजी टाटा, रविंद्रनाथ टैगोर, महात्मा गांधी जैसे महान व्यक्तियों ने स्वामी विवेकानंद को भारत की आत्मा को जागृत करने वाला और भारतीय राष्ट्रवाद के मसीहा के रूप में देखा। विवेकानंद सार्वभौमिकता के मसीहा के रूप में उभरे। स्वामी विवेकानंद पहले अंतर राष्ट्रवादी थे जिन्होंने लीग ऑफ नेशंस के जन्म से भी पहले अठारह सौ सतानवे में अंतर्राष्ट्रीय संगठनों, गठबंधनों, कानूनों का आह्वान किया जिससे राष्ट्रों के बीच समन्वय स्थापित किया जा सके। और ये कौन है, क्या है? विवेकानंद रॉक मेमोरियल जो है कन्याकुमारी के अंदर स्थित है, उसकी चित्र है।
अतीत के झरोखे से पश्चिमी को योग और ध्यान से परिचित कराने वाले जो स्वामी विवेकानंद थे, उनके बारे में वहाँ के लोग कम ही जानते थे, लेकिन भारत में इस बंगाली बुद्धिजीवी का अब भी बहुत सम्मान किया जाता था। न्यूयॉर्क में जहाँ भी स्वामी विवेकानंद रहते थे, वो बीबीसी संवाददाता एमिली ब्यूकन का ही घर था। बंजरी का प्रकार के टायरों की चरमराहट, आने वाले तूफान की आशंका के और हवाओं के साथ झूमते पेड़। अठारह सॉरी उन्नीस सौ सत्तर के दशक में एमिली ब्यूकन के लिए इन बातों को कोई मायने नहीं थी। उनका नज़रिया हाल ही में उस वक्त बदला जिन्हें पता चला कि स्वामी भारत के सबसे प्रभावशाली आध्यात्मिक शिक्षकों में से एक थे। स्वामी विवेकानंद ने पश्चिम को पूर्व के दर्शन में परिचित करवाया था। रामकृष्ण परमहंस की अनुयायी कैलिफोर्निया नैन को वहाँ प्रवाजिका गीता प्राण के नाम से जाना जाता था। वहाँ रिट्रीट सेंटर चला रही प्राजीविका गीता प्राण ने एमिली ब्यूकानो को पूरी तरह जगह दिखाई। घर में साथ टहलते परिचारिका ने जो है बताया कि उनका बिस्तर भारत भेज दिया गया, लेकिन वह यही कमरा है जहाँ वो सोआ करते थे। इस भोजन कक्ष में वो खाना खाया करते थे। स्वामी विवेकानंद बीबीसी संवाददाता थे, उनकी परदादी को जोई जोई कहा करते थे। स्वामी विवेकानंद द्वारा स्थापित विवेकानंद ने एक मई अठारह सौ सतानवे के अंदर कोलकाता में रामकृष्ण मिशन और 9 दिसंबर अठारह सौ अठानवे के कोलकाता के निकट गंगा नदी के किनारे बेलूर में रामकृष्ण मठ की स्थापना की। उनके अंग्रेज अनुयायी कैप्टन सेवेरियर और उनकी पत्नी ने हिमालय में अठारह सौ निन्यानवे में मायावती अद्वैत आश्रम खोला। इसे सार्वभौमिक चेतना का चेतना की अद्वैत दृष्टिकोण के एक अद्वितीय संस्थान के रूप में शुरू किया गया था। विवेकानंद की इच्छा अनुसार इसके उनके पूर्वी और पश्चिमी अनुयायियों को केंद्र माना जाता है। विवेकानंद ने बेंगलुरु में एक दृश्य प्रतीक के रूप में सभी प्रमुख धर्मों के वास्तुशास्त्र के समय पर आधारित रामकृष्ण मंदिर के भावी आकार की रूपरेखा भी बनाई, जिसे उन्नीस सौ सैंतीस में उनके साथी शिष्यों ने जो पूरा किया था। उन्होंने राजयोग, योग, गान, ज्ञान योग जैसे ग्रंथों की रचना की थी। कन्याकुमारी में निर्मित उनका स्मारक आज भी उनकी महानता की कहानी कह रहा है। उनकी मृत्यु उनकी मृत्यु जो है स्वामी विवेकानंद के ओजस्वी और सारगर्भित व्याख्यानों की प्रसिद्ध विश्व भर में है। जीवन के अंतिम दिनों में कुशल यजुर्वेद की व्याख्या की और कहा कि विवेकानंद चाहिए ये समझने के लिए कि विवेकानंद ने अब तक क्या किया है। प्रदर्शियों के अनुसार जीवन के अंतिम दिनों ने उन्होंने ध्यान करने की दिनचर्या को नहीं बदला।
प्रातः जो है दो तीन घंटे ध्यान किया किया करते थे। उन्हें दमा और शर्करा के अतिरिक्त अन्य शारीरिक व्याधियों ने घेर रखा था। उन्होंने कहा भी था कि ये बीमारियां मुझे चालीस वर्ष की आयु से भी पार नहीं करने देगी। चार जुलाई उन्नीस सौ दो को बेलूर में रामकृष्ण मठ में उन्होंने ध्यान मग्न अवस्था में महासमाधि धारण कर प्राण त्याग दिए। उनके शिष्यों और अनुयायियों ने उनकी स्मृति में वहाँ एक मंदिर बनवाया और समूचे विश्व में विवेकानंद और उनके गुरु रामकृष्ण के संदेशों को प्रचार के लिए 130 से ज़्यादा केंद्रों की स्थापना की गई थी। तो उम्मीद करेंगे आपको हमारा ये वीडियो पसंद आ आया तो वीडियो को क्या लाइक कर दें, ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कर दें और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें। नीचे आपको रेड बटन दिखाई दे रहा है उसके साथ और बेल आइकन प्रेस करें ताकि नए वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। ऐसे ही नए नए वीडियो हम आपके लिए लेते हैं। अगर आपको टेलीग्राम पर जो है पीडीएफ फाइल चाहिए तो आपको टेलीग्राम ज्वाइन करना है, जिसकी भी लिंक नीचे है, जहां पर सभी प्रकार की पीडीएफ आपको सेव मिलती है, जो कि होती है बिल्कुल फ्री, नो चार्ज। मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक मस्त रहें, स्वस्थ रहें। जय हिंद, जय भारत।